आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ namak pare ki recipe. ये namak pare बहुत ही खस्ता होंगे, बहुत ही क्रिस्पी होंगे और बहुत ही टेस्टी भी होंगे। जब आप इन्हें चाय के साथ खाओगे तो सभी स्वाद भूल जाओगे, इतने अच्छे लगते हैं ये। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। हेलो दोस्तों, मैं हूँ सीमा, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। ये namak pare बनाने के लिए सबसे पहले हम मैदा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम मैदा लिया है। इसमें हम डालेंगे अजवाइन। तो यहाँ पे हमें अजवाइन हाथों से क्रश करके डालनी है ताकि इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आए। और साथ में डाल देंगे एक चम्मच नमक। तो मोयन के लिए हम यहाँ पे डालेंगे तेल। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच तेल लिया है, आप यहाँ पे घी का भी यूज़ कर सकते हो। तेल और मैदे को अच्छे से मिला लेंगे। namak pare को और भी टेस्टी बनाने के लिए हम यहाँ पे डालेंगे आधी कटोरी सूजी। सूजी डालने से इन नमक पारों का स्वाद दो गुना बढ़ेगा ही, साथ में ये बहुत ही क्रिस्पी भी बनेंगे। सूजी को ऐड करने के बाद मैदे में अच्छे से मिला लेंगे। मैदे की मुट्ठी बांध कर चेक करेंगे कि मोयन हमारा परफेक्ट है या नहीं। अब हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका आटा लगा लेना है। एक साथ पानी नहीं डालना है, जैसे हम रोटी बनाते हैं उसी तरह का हम आटा लगा के तैयार कर लेंगे। तो ये हमारा रोटियों जैसा आटा बनकर तैयार हो चुका है। इसे हम 10 मिनट रेस्ट पे रख देंगे। 10 मिनट बाद हाथों को थोड़ा सा चिकना करके इसे अच्छे से और मसल लेंगे। अब हमें यहाँ पे एक लोई बनानी है, बड़ी छोटी आप आपके हिसाब से बना लें। तो मैं इसी तरह की सारी लोइयाँ बना के तैयार कर लूँगी। अब हम इसे बेलेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल लगा लिया है। यहाँ पे हम सूखे आटे का प्रयोग नहीं करेंगे। हम यहाँ पे जितना पतला बेल सके बेल लेंगे। अब हमें यहाँ पे इसके पीस कट करने हैं। तो बड़े छोटे मोटे पतले आप आपके हिसाब से कट कर लें। तो मैंने यहाँ पे इस तरह से इसके पीस कट किए हैं। इन्हें हटा के प्लेट में निकालेंगे और इसी तरह से हम दूसरे पीस को भी कट कर लेंगे। ये बहुत ही आसानी से बेल भी जाती हैं और आसानी से कट भी हो जाएंगे। इसी तरह से मैं सारे आटे के लोइया बनाकर इसी तरह से पीस कट कर लूँगी। सारे namak pare बनके तैयार हैं। अब चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। तेल गरम हो चुका है हमारा। तेल को हम ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे और आँच को हम हाई टू मीडियम ही रखेंगे। और एक साथ थोड़े-थोड़े करके ये सारे पीस इसके अंदर डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये तेल के अंदर जाते ही सारे पीस खुल चुके हैं। इन्हें हमें हिलाते हुए हाई टू मीडियम पर ही इन्हें अच्छे से सीखने देना है। फ्लेम को आप यहाँ पे हाई नहीं करें। इन्हें अच्छी क्रिस्पी होने तक, कलर चेंज होने तक इन्हें अच्छे से फ्राई करते रहेंगे। तो ये namak pare बन के तैयार है। इन्हें निकालते हैं हम बाहर और इसी तरह से हम दूसरे बैच को भी तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान recipe है। आप इन्हें एक बार बना लो और 2 से 3 महीने तक आराम से खा सकते हो। तो ये हमारे namak pare बन के तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं ये कितने क्रिस्पी बने हैं।
मैं आपको तोड़ के भी बताती हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही खस्ता बने हैं और बहुत ही क्रिस्पी हैं और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की recipe? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक आप अपने और अपने परिवार का ध्यान रखिएगा। Thank you for watching.